हेलो दोस्तों, क्या आपके साथ भी ये Problem देखने के लिए मिल रही है? जब आप किसी को कॉल कर रहे हैं तो आपकी उधर आवाज़ नहीं जा रही है। तो ये Problem मेरे साथ भी देखने के लिए मिली थी और मैं इस Problem से काफ़ी परेशान था। तो मैं आपको इस वीडियो में इसका सोल्यूशन बताऊंगा कि आप कैसे इस Problem को सॉल्व कर सकते हैं। और आपके मन में एक क्वेश्चन चल रहा होगा कि कहीं हमारा माइक तो ख़राब नहीं है, तो मैं आपको सब इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है और आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मैं आपको इस वीडियो में एक सेटिंग बताऊंगा, वो आपको इनेबल करनी है। अगर आपकी ये Problem सॉल्व हो जाती है तो ठीक है, वरना मैं आपको आगे बताऊंगा आपको आगे क्या करना है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपका कहीं माइक तो ख़राब नहीं है। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको इस Problem को सोल्व करने के लिए अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ऐप्स। तो यहाँ पर आपको सिंपली ऐप्स पे क्लिक कर देना है। तो मैं आपको बता दूं, सभी मोबाइल की सेटिंग थोड़ी बहुत अलग होती है, तो यहाँ पर आपको ये ऐप्स वाला ऑप्शन देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा मैनेज ऐप्स। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मैनेज ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके जो भी मोबाइल में ऐप इंस्टॉल हैं वो यहाँ पर आपको सारी ऐप शो हो जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऐप देखना है मैनेज कॉल। तो यहाँ पर आप इसे सर्च भी कर सकते हैं या फिर आप ऐसे भी देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको टाइम बचाने के लिए यहाँ पर मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे मैंने कॉल सर्च किया तो यहाँ पर आपको एक नीचे ऐप देखने के लिए मिल जाएगी मैनेज कॉल्स। तो यहाँ पर आपको सिंपली इस ऐप पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ऐप परमिशन। तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऐप की सारी परमिशन आ जाएंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर अलाउड वाली परमिशन है और नीचे नॉट अलाउड वाली। तो यहाँ पर आपको सारी परमिशन को अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं call logs, file and media और माइक्रोफोन और एसएमएस, ये मेरी सारी परमिशन जो है वो अलाउ है। अगर ये आपकी नॉट अलाउड है तो यहाँ पर आपको ये सारी परमिशन अलाउ कर देनी है। तो यहाँ पर आपको अलाउ करने के लिए इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आ जाएगा अलाउ का। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ये आपकी सारी परमिशन अलाउ हो जाएगी। अगर आपकी Problem तब भी सॉल्व नहीं होती है तो ये माइक Problem है और ये आपकी सॉफ्टवेयर Problem नहीं है, ये आपकी हार्डवेयर Problem है। इसे ठीक करने के लिए यहाँ पर आपको अपने मोबाइल को किसी टेक्नीशियन को दिखा देना है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।